हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद कर रहा हूँ सब लोग ठीक होंगे। तो बात कर रहे हैं हम लोग Geography और Environment Current Affairs को थोड़ा MCQs से हम लोग चेक करेंगे और ये Current Affairs वाले MCQs होंगे जो कि कुछ रिसेंटली Current Affairs में रहेंगे। तो ये सीरीज़ आगे तक बनी रहेगी। इसमें मैं कुछ क्वेश्चंस आप लोगों को डायरेक्टली दूंगा, पहले आप लोगों को सॉल्व करने हैं और जो भी आपके आंसर्स हों उनको प्लीज़ नोट डाउन कर लेना। उसके बाद एक बार हम लोग चेक भी कर लेंगे कि कितने क्या क्वेश्चंस हम लोगों के सही हैं। इसके साथ साथ Unacademy पर जो है आप लोग घर बैठे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के साथ तैयारी कर सकते हैं। 27 से 30 जून तक जो है ये 20% डिस्काउंट मिल रहा है सारे subscriptions पर और ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून से नए बैच भी प्रारंभ हो रहे हैं और you can use the code SGYT10, इस कोड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं फॉर the discount. और सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो डायरेक्ट इस नंबर पर भी आप कॉल कर सकते हैं, जहाँ पर आप जो भी क्वेरीज है रिलेटेड विद the subscription आप डायरेक्टली यहाँ पर पूछ सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई हैं जहाँ पर आप मेरी प्रोफाइल पर विजिट करके Unacademy पर जो है आप सात बजे शाम को स्पेशल क्लासेस भी ले सकते हैं और इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं फॉर the subscriptions. Question पढ़ना है आपको, अपने सॉल्व करना है और लास्ट में मैं सॉल्यूशन बता दूंगा, ठीक है, ज़्यादा समय नहीं लेंगे। Consider the following statement regarding the pullulan polymer. ये न्यूज़ में था रिगार्डिंग कि भाई इसके कुछ बेनिफिट्स भी थे। It is a biomaterial chain of glucose that is secreted by a fungus. Fungus के द्वारा सीक्रेट, पॉलीमर मतलब हिंदी माध्यम बहुलक के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, into the medium on which it is growing. ये एक नॉन टॉक्सिक है, नॉन म्यूटेजेनिक है, नॉन इम्यूनोजेनिक मटेरियल है, used in the food, cosmetics and pharmaceutical industry. तो क्या लगता है आपको इसमें क्या गलत होना चाहिए? आंसर वो पूछ रहा है आपसे कि क्या गलत है इसमें, ठीक है। आराम से इसको सॉल्व कर लीजिए आप लोग, चाहे तो वीडियो पॉज कर सकते हैं आप। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, which of the following chemical is used in the ripening of fruits. Ethephon करके जो है, कैल्शियम कार्बाइड करके जो है, इथिलीन करके जो है, इसमें से क्या आपको लगता है कि जो है करेक्ट आंसर होना चाहिए? पॉज कर सकते हैं video. Consider the following statements regarding the phyto remediation. Phyto remediation क्या होता है वो आपको बताना है और आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपके क्वेश्चन कितने सही निकले हैं और कितने गलत बाद में अपन सॉल्यूशन देखने के बाद। It is the use of plants, micro algae, seaweeds, जिससे हम हैवी मेटल्स को रिमूव करते हैं सॉइल में से। This process can not be use to remove organic pollutants from the ground due to metabolic breakdown. ये स्टेटमेंट कह रहा है कि ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स नहीं निकाल पाते हैं इसमें। Under the phyto remediation hyper accumulator plants ऐसे होते हैं जो कि ऐसी सॉइल में ही रहते हैं, only in soil that are rich in nickel, cobalt and manganese. इनमें से आपको क्या लगता है कि क्या करेक्ट होना चाहिए?
इसके साथ साथ जो है अगला क्वेश्चन है, अ, पीपल्स बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर क्या होता है, ये आपको पता होना चाहिए, अ, कि ये एक ऐसा it is a record of knowledge, perception and attitude of people about the natural resources, plants, animals and then their conservation in a village और पंचायत। केरला पहला ऐसा राज स्टेट है, राज्य है, और कोलकाता पहला ऐसा मेट्रोपॉलिटन सिटी है जिन्होंने इस तरह का डिटेल्ड रजिस्टर बनाया फॉर द बायोडाइवर्सिटी पर। तो क्या लगता है आपको इनमें से स्टेटमेंट आपका क्या इनकरेक्ट है, ये आंसर इसका क्या होगा बताना है। वीडियो पॉज कर सकते हैं आप। इसके बाद में जो है identify the statements associated with the Seoul forest declaration, और इसमें आपको, आपको बताना है कि investment in the forest and landscape restoration globally must be at least tripled by 2030। ये कुछ दिनों पहले ही हुआ है। सियोल फॉरेस्ट डिक्लेरेशन क्या क्या उसके अंतर्गत प्रावधान रखे गए थे वो पता होना चाहिए अपने को। Healthy productive forest must be maintain to reduce the risk of improve responsiveness to future pandemics. Halt and reverse forest loss and land degradation by 2030 while delivering the sustainable development. To halt the rate of deforestation by 2030 and end it by 2040. चारों स्टेटमेंट में से आपको क्या लगता है ये आपको बताना है। इस क्वेश्चन को आप ऐसे नहीं समझ लेना कि सब अच्छे आंसर लग रहे हैं तो कुछ भी लगा दूंगा आंसर। क्वेश्चन काम के हैं, पढ़ लेना क्या क्या सॉल्यूशन थे। अब आप लोग शुरू करते हैं हम लोग। सो, ये पुलियन पॉलीमर जो होता है बिल्कुल इसका आंसर जो है, अ, डी रहेगा, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ये थोड़े दिन पहले न्यूज़ में भी था कि, अ, ये पॉलीमर जो वाउंड्स वगैरह जो होते हैं उनको इस्तेमाल, मतलब उनको ठीक कर सकता है। ये फंगस से निकल रहा होता है, सिक्रेटेड बाय फंगस, और ये cosmetic, food industries, pharmaceutical industries में यूज़ होता है। आजकल UPSC में भी, अ, एप्लीकेशन बेस्ड इस तरह के क्वेश्चंस आने लगे हैं। सो इस चीज़ को थोड़ा सा याद रखना कि एक पॉलीमेरिक चेन है ग्लूकोज का, याद रखना, भूलना नहीं, ये इंपॉर्टेंट है अपने आप में। और उसके बाद में, अम, फूड फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में ये याद रख सकते हैं आप कि इसका यूज़ होता है, क्योंकि ये कोई टॉक्सिसिटी वगैरह इतना ज़्यादा इसमें दिखता नहीं है, ठीक है। उसके बाद में, अ, इसका एक जो पॉलीमर है वो मतलब वाटर सॉल्यूबल भी है, ऐसा कभी इतना ज़्यादा डिटेल में जाएंगे नहीं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ध्यान रखना। Ripening of fruits daily day to day application वाली चीज़ें हैं ये। अ, बड़ा कॉमन ये चीज़ है जिसका इस यूज़ करते हैं एथेपन का, और उसके बाद में, अ, कैली जो कैल्शियम कार्बाइड है और एथिलीन, ये तीन चीज़ बेसिक याद रखना है। आंसर इसका भी डी रहेगा। अ, जो एथेपन होता है वो केमिकल यूज़ तो करते हैं, इसको हम, अ, two chloro ethylene phosphonic acid भी कहते हैं। ये कई बार गैशियस फॉर्म में भी यूज़ कर लेते हैं, रूम में जो है फ्रूट्स रख के पक जाते हैं जिसमें। उसके बाद में कैल्शियम कार्बाइड, इसमें भी जो है गैस निकलती है, एसिटिलीन, एसिटिलीन ये वाला वर्ड भी यूज़ हो सकता है एग्जाम में, तो एसिटिलीन भी याद रखना, कैल्शियम कार्बाइड, इथिलीन, एथेफॉन, ये सब बहुत ही ऐसे स्टेटमेंट्स हैं या ऐसे चीज़ें हैं जिनको बेसिक एप्लीकेशन पार्ट है, ये पता होना चाहिए अपने को, ठीक है। एग्जाम में आएगा उसका लगेगा हाँ बात तो सही है, ये भी पता होना चाहिए। अब ये डाउन टू अर्थ में ये क्वेश्चन आया था, मतलब क्वेश्चन इन द सेंस कि ये टॉपिक था जिसमें ये बताया गया था कि किस तरह से जो है हार्मफुल हो चुकी हैं सारी चीज़ें अब। फाइटो रेमिडिएशन में यही होता है, ध्यान रखना, हमें हैवी टॉक्सिक मेटल्स निकालने होते हैं सॉइल में से, ठीक है। तो कुछ ऐसे अलग-अलग आपको प्लांट्स ऐसे दिखाई देंगे। तो जैसे मान लीजिए उदाहरण के तौर पे, अम, फाइटो एक्सट्रैक्शन होते हैं, मतलब नॉर्मली यदि हम लोग बात करें तो कोई, अम, concentration of contaminants from the soil to plant tissues यहाँ पर इकट्ठे हो गए फॉर एग्जांपल। तो इसी के एक फॉर्म है ये अलग-अलग यदि आप लोग देखोगे तो कि rhizofiltration, photo phyto degradation, phyto stabilization, phyto degradation, phyto volatilization. अब ये सब चीज़ें बेसिक एक टर्म्स में अंडर में आप रख सकते हो कि भाई फाइटो रेमेडिएशन सॉइल में से हमें टॉक्सिसिटी को निकालने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब क्या है, it is the use of plant micro algae, इस तरह के हम लोग प्रजातियों को यूज़ करके जो है, अ, इसमें, अ, जितनी भी सॉइल है या सॉइल की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हम हटा सकते हैं। तो अपनी मेंस आंसर राइटिंग में ये टर्म्स यूज़ कर सकते हैं आप लोग कि राइजोफिल्ट्रेशन क्या होता है कि जहाँ पर absorption of pollutants from the water, पानी से आप जब कर रहे होते हो। Phyto degradation, degradation of organic contaminants, ठीक है। अब ये थोड़ा सा ध्यान रखना, इस चीज़ को भूलना मत, ये रेमिडिएशन अलग वर्ड हो रहा है यहाँ पे, ठीक है जी हाँ। उसके बाद में phyto extraction, concentration of contaminants from soil to plant tissues, phyto degradation, degradation of organic contaminants, ठीक है। Phyto volatilization, volatilization of pollutants, मतलब ये एक तरह से आप वोलेटाइल फॉर्म निकालने का प्रयास कर रहे हो। तो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग तरीके हैं, अलग-अलग प्लांट्स हैं जो सॉइल से पॉल्यूटेंट्स को हटा रहे होते हैं, उसमें ही जो है एक तरह से फाइटो रेमेडिएशन है, ठीक है। तो फाइटो रेमेडिएशन एक तरह से हाइपर एक्यूमुलेटर प्लांट की तरह आप इसको कह सकते हो, जो कि टॉक्सिक मटेरियल यूज़ मतलब निकाल रहे होते हैं और उसके फिर लिविंग टिश्यू में ये एक्यूमुलेट हो जाता है। बाद में प्लांट को या तो मतलब कई बार यूज़ करके नष्ट भी कर देते हैं, हार्वेस्ट कर देते हैं इनडायरेक्टली। वहाँ पर ये मिलता है जहाँ पे जो है soil rich in nickel, cobalt वगैरह जहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आ, ये काम की चीज़ है कि ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स को नहीं निकाल पाते हैं ये, ये वाले जो फाइटो रेमेडिएशन के अंतर्गत जो प्लांट्स होते हैं, आ, हाइपर एक्यूमुलेटर, क्योंकि इसमें फिर वही बात है मेटाबॉलिक ब्रेकडाउन वगैरह के कुछ जो नॉर्मली यदि हम बात करें तो ये इश्यूज बन जाएंगे। मतलब ऑफ कोर्स ऑर्गेनिक प्रोसेस होती है मेटाबॉलिक ब्रेकडाउन में। देखो कैटाबॉलिक होता है और एक मेटाबॉलिक होता है, एक क्रिएशन होता है और एक टूटने की बात होती है, तो उसमें ऑर्गेनिक फीचर जनरली हमें देखने को मिल जाता है। सो ये चीज़ें याद रखनी पड़ेगी आपको कि ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स नहीं रिमूव, मतलब ये स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा काम का है कि ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स को हटाने मतलब और भी नॉर्मल तरीके हैं। अ, इसके बाद में, अ, फाइटो रेमेडिएशन का ये टर्म्स आप मेंस आंसर राइटिंग में भी अपना यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना, ये तीनों काम के हैं। फाइटो रेमेडिएशन कीवर्ड इंपॉर्टेंट है, आपको लगता है और भी आप इस पर रिसर्च कर सकते हैं।
सो आंसर उसका डी था। इसके बाद में पीपल्स बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर, भैया ये एक ऐसा रिकॉर्ड बनाया जा रहा है या ऐसा एक रजिस्टर बनाया जा रहा है जिसमें नो डाउट लोगों का जो परसेप्शन है टुवर्ड्स द बायोडाइवर्सिटी, उसके मेंटेनेंस जो भी लोकल लेवल अवेलेबल है, लोकल लेवल का जो नॉलेज अवेलेबल है उस पर, ठीक है। तो ये इसका मेन मकसद है नो डाउट अवेयरनेस प्रोवाइड करना, और केरला ऐसा पहला राज्य बना है और कोलकाता पहला ऐसा शहर बना है जिसने ये पूरा बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड प्रॉपर एक रजिस्टर बनाया हुआ है, ठीक है। इसके बाद में इनडायरेक्टली इस थीम का आप इस्तेमाल भी मेंस आंसर राइटिंग की तरफ ले जा सकते हैं जब आपको लोकल लेवल पर बायोडाइवर्सिटी का कंजर्वेशन करने की बात आ रही हो तब, ठीक है। तो इसका भी स्टेटमेंट जो है करेक्ट की बात करेगा तो सी आंसर होगा, बोथ वन एंड टू। सो ये कुछ क्वेश्चन थे जो कि अपने को याद रखने थे। सियोल फॉरेस्ट डिक्लेरेशन, ये भी अच्छा सवाल है, इसका आंसर क्या होगा? One and two answer C होना चाहिए इसका। Investment in forest landscape restoration global must be least at least triple by, तीन गुना करने की बात हो रही है दो हज़ार तीस तक, ठीक है। उसके बाद में सियोल कहाँ है कमेंट में बता देना, वैसे तो पढ़ा होगा आप लोगों ने। हेल्दी प्रोडक्टिव फॉरेस्ट ज़रूरी है ताकि ये जो फ्यूचर पेंडेमिक्स वगैरह पे हम लोग, तो पेंडेमिक्स वाली भी बात इसमें की गई है। और ये जो दो बाकी बातें हैं बाकी की, ये दूसरे जितने भी फॉरेस्ट के डिक्लेरेशन हुए हैं उन्होंने उसमें किया है। जैसे न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन था, उसमें यह था कि एंड इट बाई 2030 जो डिफॉरेस्टेशन का रेट है उसको वहाँ तक ख़त्म करना है। उसके बाद में फॉरेस्ट लॉस को रिवर्स करना है हमें 2030 तक, वो ग्लासगो डिक्लेरेशन और फॉरेस्ट है। तो ये दूसरे स्टेट दूसरे के स्टेटमेंट्स आपको इसमें मिले हैं, तो यहाँ पर वन एंड टू दोनों ये सही होंगे, ठीक है। तो कितने क्वेश्चन आपके सही निकले हैं और कितने रॉन्ग निकले हैं और क्या क्या नई नई चीज़ें सीखी हैं आप ज़रूर बता देना। ये टॉपिक को ज़रूर पढ़ लेना, फाइटो रेमेडिएशन को, ये तो क्वेश्चन के फॉर्म में मैंने आपको बता दिया है, लेकिन इस टॉपिक को पूरा डिटेल्ड आपको पढ़ना है, ठीक है। और उसके बाद में राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स, ये सारी बातें जो हैं हम लोग कर चुके हैं। इसके साथ साथ अब मैं कल और आपके लिए ऐसी कुछ MCQs लेकर आऊँगा, कमेंट में ज़रूर बता देना आप लोग। और बाकी Unacademy सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज होती है तो you can use this number directly, you are just one call away. और you can use this code S G Y T one zero for the discount, twenty percent discount जो है अगले तीन दिनों आपको मिलने वाला है। Thank you so much.